तो आज मैं अभी लेकर आयों आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अनॉंस्मेंट और वह अनॉंस्मेंट क्या है वह अनॉंस्मेंट यह है कि CBSE ने class 12th की मतलब आपकी date sheet boards की announce कर दिये तो अभी हम जल्दी से देख लेते हैं कि आपके जो exams होने वाले हैं वो किस-किस date पे होने वाले हैं तो guys बहुत ध्यान से आप अपने exams की जो भी date होंगी वो note कर लीजेगा अब सबसे पहले चीज़ की आपका जो exam है वो शुरू हो रहा है 4th of May से ठीक है तो 4th May से exam शुरू हो रहा है ठीक है आपका जो पहला exam होगा आपके elective की में बात नहीं करें guys अगर English आपका elective है तो पहले दिन ही आपका exam है मैं आपके elective की बात नहीं करी मैं आपके जो course, subjects physics, chemistry, biology और math उसकी बात कर रही हूँ ठीक है तो आपका यहाँ पर आप देख रहे हैं बहुत सारे मैं इसको धीर धीर ही move करूंगी so that अगर आपका कोई exam है इन में से तो आपको note कर लेंगे ठीक है जैसे अगर आपका physical education है तो आपका morning shift में है किस दिन है 8th में को है है वैसे ह अगर आपका यह बहुत सारे exam दिये हुए इन में से कुछ भी है तो देख लीजे आप पहला जो आपका core subject का exam होना है जो की है physics physics का exam हो रहा है 13th में को और shift कौन सी होगी morning shift होगी morning shift होगी 13th में को ठीक है उसके बाद आप देखिए वापस से जो है बहुत सारे आपके electives आ जाएंगे है ना बहुत सारे ऐसे electives आ जाएंगे तो इसके बाद guys next exam के उपर आ जाते हैं next जो आपका main exam होने वाला है वो है chemistry chemistry का आपका exam है 18th में को और again guys shift उसकी morning ही है अभी मैं आपको morning और afternoon shift का time ही बताऊंगे उसके बाद वापस से आप देख रहे हैं political science और ये arts और बहुत सारे वापस से आपके exams आ जा जा रहे हैं जो कि electives में बच्चे choose करते हैं और इसके बाद आपका जो main paper है वो आपका आ रहा है 24th में को biology biology है 24th में को और again guys morning shift में है तो basically आपके सारे exams morning shift में हो रहे हैं और guys अगर आप जाई के student है और आप ये video देख रहे हैं तो मैं आपको इसके आगे भी दिखा देती हूं कि maths maths का exam जो है ठीक है आपका maths का exam हो रहा है 1st June को 1st June को खतम हो रहा है basically है ना और ये भी shift जो है morning की ही है तो अगर आप PCB student है तो आपका exam 13th, 18th और 24th में होगा अगर आप PCM है तो 13th, 18th और 1st June को exam होगा और अगर आप PCM भी आपने लिया है तो आपका exam 13th, 18th, 24th में और उसके बाद 1st June को होगा तो guys इससे एक और चीज हमें पता चलती है इससे हमें एक और क्या चीज पता चलती है कि क्योंकि आपका last जो अगर आप paper देखेंगे आपका exam 4th में से 11th June तक चल रहा है ठीक है 4th में से 11th June तक चल रहा है तो आपका अगर 11th June को exam खतम हो रहा है तो at least 2 weeks का gap होगा NEET UG से इसका ये मतलब है कि most probably आपका NEET का exam या तो June last week आपकी जो होगी या फिर July first week में होने वाला है ठीक है तो अब आप अपनी preparation उसके according start कर सकते हैं अब आपको date almost पता चल गई है NEET के exam की है ना और अब दूसरी चीज इंपोर्टन यहां पर आप shift देख लीजिए तो first जो shift है जो morning shift है उसका time है 10.30 a.m. से start होगा ठीक है और जो आपका afternoon shift है ठीक है afternoon shift जो है वो 2.30 p.m. से start होगा ठीक है गाइस तो morning shift to 10.30 a.m. और afternoon shift to 2.30 p.m. और यहां पर cbsc ने और भी बहुत सारे ऐसे notes में करके कुछ डाले हैं ऐसे points यह पढ़ लीजेगा ठीक है तो guys याद रखेगा कि यह video देखने के बाद आप एक बार cbsc की official website जरूर चेक कर दीजेगा और आप अपनी date sheet जरूर note कर दीजेगा और अगर आप boards या फिर need की preparation क कर रही हैं तो आप अब जरूर चेक कर लीजेगा कि आपको किस तरीके से अपनी preparation target करनी है ठीक है यह जरूर चेक कर दीजेगा ठीक है और मैं आपको अब आपकी जो need की preparation है उसके according targeted syllabus cover करना शुरू कर दूंगी अपने videos पे तो guys अगर आपको इस video से सारी information मिल गई है तो video क आपको लाइक जरू कीजेगा और अपने फ्रेंड से जल्दी जल्दी शेयर कर दीजेगा और अगर आप चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजे चैनल को और बल अलकिन प्रेस कर दीजेगा तो आपको सारी इंपोर्टेंट अप्डेट्स जो मैं डालती हूं मिलते दो कर दो किए और एक प्रेस्ट ए दू को जए प्रेस्टुर प्रेष्ण ऑ बाई